Hello and welcome everyone. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Liquid Helium II के बारे में। तो चलिए देखते हैं। A liquid heliums contain an even number of fermions and obey the Bose Einstein statistics. जो लिक्विड हीलियम्स होती हैं वो उसमें इवन नंबर में फर्मियंस होते हैं, जैसे कि 2 protons, 2 electrons and 2 neutrons, और ये बोस आइंस्टीन स्टैटिस्टिक्स को ओबे करते हैं। तो ये बोस आइंस्टीन स्टैटिस्टिक्स को कैसे ओबे करेंगे? तो देखिए यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं और दोनों इलेक्ट्रॉनों का स्पिन क्या होगा, अपोजिट डायरेक्शंस में होंगे, और ऐसे में हमको जो है एंगु-, टोटल एंगुलर मोमेंटम क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा। ठीक है, इस तरीके से बोस आइंस्टीन स्टैटिस्टिक्स को ओबे करते हैं। The normal boiling point of the liquid heliums is 4.2 kelvins. जो, अ, नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट होती है लिक्विड हीलियम्स की वो होती है 4.2 kelvins. Here we will study about the qualitative nature of superfluidity behaviour of liquid helium at 2.2 kelvins. यहाँ पे हम जो है 2.2 केल्विन्स पे लिक्विड हीलियम के सुपरफ्लूइडिटी बिहेवियर्स के बारे में देखेंगे। Helium gas condense at 4.3 into liquid of very low density. Helium gas जो होती है वो 4.3 केल्विन्स पे लिक्विड होती है और इसकी जो डेंसिटी होती है, घनत्व होती है, बहुत कम होती है, लगभग 0.124 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और अगर हम इससे भी इसको और कूल करते जाएं, टेम्परेचर्स को 0.82 केल्विन्स पे ले जाएं, तो ये जो है वहाँ पर भी फ्रीज नहीं होती। और and it is believe that remains liquid, और ये क्या होती है, लिक्विड बनी रहती है। ठीक है, उसके बाद अगर हम उसको solid लाना है तो solid लाने के लिए हम क्या करते हैं कि the solid state of the helium does not from the unless the absolute and external pressure, उसमें एक्सटर्नल प्रेशर कितना लगाया जाए, 23 एटमॉस्फेरिक एक्सटर्नल प्रेशर हम जब तक अप्लाई नहीं करेंगे तब तक वो कहने क्या नहीं होगा, solid नहीं होगा। तो चलिए phase diagram देख लेते हैं लिक्विड हीलियम्स के लिए, और ये हमें कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। बारी बारी से हम बात करते हैं। यदि हम जो टेम्परेचर अप्लाई कर रहे हैं वो ज़्यादा हो जाती है टी LAMDA यानी कि transition LAMDA से, तो इसका जो बिहेवियर होता है वो नॉर्मल लिक्विड की भांति होती है और इसको कहते हैं हीलियम 1। जैसे कि डायग्राम में आपको दिख रहा है, ये हो गई टी LAMDA और ये हो गया हमारा टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और इसको हमने क्या माना है यहाँ पे, लिक्विड हीलियम मान लेंगे। ठीक है, हम यहाँ पे टी LAMDA के बारे में बात करेंगे, पहले दूसरी कंडीशंस भी देख लेते हैं। अगर हम जो टेम्परेचर अप्लाई कर रहे हैं वो बहुत कम होता है, किससे कम होता है, इस transition LAMDA से कम होता है, तो ये जो हीलियम होती है वो कुछ प्रॉपर्टीज शो करती हैं, जैसे जीरो विस्कोसिटी और जीरो एंट्रोपीज। तो ऐसे जो हीलियम्स होंगे उसको हम कहेंगे लिक्विड हीलियम्स। अब देखिए बात आती है टी LAMDA की, तो टी LAMDA उसको कहते हैं LAMDA transition या transition LAMDA, जो कि लिक्विड हीलियम 1 और लिक्विड हीलियम 2 को क्या करती है, अलग करती है। तो इसी को कहते हैं हम transitions LAMDA या LAMDA transitions. अब चलिए देखते हैं कि सुपरफ्लूइडिटी शो करने के पीछे का क्या-क्या कारण हो सकता है। तो पहला जो रीज़न होता है वो होता है वीक इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स। तो हम जानते हैं कि जो हीलियम होती है वो क्या है, एक नोबेल गैस है, और नोबेल गैस में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या होते हैं, बहुत ही कम होते हैं। तो इस वजह से पहला रीज़न ये बनता है कि ये इसी वजह से सुपरफ्लूइडिटी शो करती है। दूसरी जो रीज़न है इसकी स्मॉल मास, मास कम होने के कारण ये इजीली क्या होता है, वेरी लो टेम्परेचर पे फ्लूइडिटी शो करने लगती है। और कैमरलिंग ओन्स इन्होंने पहली बार नोटिस किया विल लिक्विफाइंग, जब उन्होंने द्रवित किया था हाइड्रोजन्स को 2.2 केल्विन पे, तो इसकी जो डेंसिटी थी वो क्या हो गई, सडनली मैक्सिमम हो गई और धीरे धीरे क्या हो गई, वो कम होने लगी। ठीक है, some investigation show that critical temperature is 2.186 kelvin. जो हीलियम्स होती हैं उसके लिए क्या होती है, क्रिटिकल टेम्परेचर जो है उस वो जो है 2.186 केल्विन होती है। ये रिप्रेजेंट करता है कि अभी तक जो रिजल्ट मिले थे क्रिटिकल टेम्परेचर के लिए, जैसे कि यहाँ पे कैमरलिंग ओन्स ने 2.2 केल्विन निकाला था, तो ये रिप्रेजेंट करता है कि प्रकृति में या हीलियम्स में एक ऐसा मैटर्स भी है जिसके लिए क्रिटिकल टेम्परेचर two point eight, one eight six kelvin है, और इसी मैटर्स को यहाँ पे हमने नाम दिया हीलियम 2। तो आई थिंक आज की जो क्लास है वो आपको समझ आई होगी, और आपके मन में कोई डाउट कोई सवाल होगा तो कमेंट्स करके पूछें ज़रूर, और अगर आपको ये स्लाइड चाहिए हो तो कमेंट्स ज़रूर करें, हम ये प्रोवाइड करा देंगे।